Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। मेरे प्यारे बच्चों, आज इस वीडियो में मैं आपको bds course के लिए category wise expected cut off बताऊँगा कि क्या रह सकती है NEET 23 के लिए राउंड वाइज कट ऑफ। इसमें मैं आपको वो बातें भी बताऊँगा जो काफी सारे स्टूडेंट व उनके पेरेंट्स को मालूम नहीं होती है, जिसके कारण उनको काफी नुकसान उठाना पड़ सकता है। तो सबसे पहले हम bds के राउंड्स के बारे में बात कर लेते हैं कि टोटल कितने राउंड होते हैं bds के। तो bds के टोटल 6 राउंड होते हैं। मैं यहाँ पर ये MCC की Counselling के बारे में बात कर रहा हूँ। state quota की Counselling, उसकी कट ऑफ के बारे में एक सेपरेट वीडियो बना दूँगा। यहाँ पर MCC के होने वाले राउंड्स के बारे में आपको मैं यहाँ पर बता रहा हूँ। तो mbbs के जो राउंड होते हैं, mbbs और bds के दोनों के जो कंबाइंड राउंड होते हैं वो 4 राउंड होते हैं, यानी कि mbbs के साथ साथ ये bds का भी अलॉटमेंट होता है, first round में, second round में, mop up राउंड में और stray vacancy round में। तो mbbs के तो ये 4 ही राउंड होते हैं जो bds के साथ में होते हैं। उसके अलावा 2 राउंड bds के सेपरेट होते हैं, एक mop up राउंड 2 होता है और stray vacancy round 2 होता है। इन दोनों राउंड्स में कट ऑफ काफी लो चली जाती है। स्ट्रे वैकेंसी तक तो कट ऑफ काफी हाई जाती है, लेकिन ये जो 2 राउंड है, mop up राउंड 2 और stray vacancy round 2, इसमें कट ऑफ काफी लो चली जाती है, यानी कि 480 जनरल category तक भी कट ऑफ जाने की संभावना है, इतनी डाउन कट ऑफ भी चली जाती है। तो इसमें कट ऑफ काफी लो जाने के काफी सारे रीजन हैं, वो मैं आपको रीजन भी बताऊँगा और category wise round wise expected cut off भी बताऊँगा कि ये 6 राउंड में लास्ट राउंड की कट ऑफ क्या रह सकती है। इसमें जिन स्टूडेंट्स के ड्रॉप ज्यादा हो गए, जैसे 5 या 6 अटेम्प्ट हो गए और वो सोच रहे हैं कि हमें ज्यादा आगे चांस नहीं लेना है, अभी अभी इस बार किसी course में हम admission लेके साथ साथ नीट प्रिपरेशन करते रहें, तो उनके लिए यह है कि वो इस course में admission ले सकते हैं और साथ में नीट की प्रिपरेशन भी कर सकते हैं। इसमें बॉन्ड अमाउंट काफी लेस होता है। जिन स्टूडेंट्स का mbbs में admission होता है तो वो बॉन्ड आराम से पे कर सकते हैं और इसके साथ साथ bds फर्स्ट ईयर के साथ साथ नीट की प्रिपरेशन करके नेक्स्ट ईयर अच्छा स्कोर ला करके ये इसमें mbbs में admission ले सकते हैं। तो मैं आपको अभी यहाँ पर category वाइज और round wise expected cut off बता देता हूं और क्यों रहती है इतनी लो कट ऑफ इसके बारे में भी बता देता हूं। तो ये बताने से पहले मैं आपको बता दूं कि अगर आप Counselling के बारे में पूरी जानकारी लेना चाहते हैं तो इसके लिए हमारी बुक अवेलेबल है। all india quota की बुक भी अवेलेबल है, state quota की बुक भी अवेलेबल है, ayush और वेटनरी के लिए भी बुक अवेलेबल है। इसमें हमने चॉइस लिस्ट दे रखी है 2023 के लिए। इसके बाद में 4 साल की प्रीवियस ईयर की कट ऑफ दे रखी है, category wise round wise cut off दे रखी है, बॉन्ड्स की डिटेल है इसमें, fees की डिटेल है, registration प्रोसेस आपने कैसे करना है, ये राउंड वाइज कट ऑफ भी हमने 15 percent all india quota state के लिए, ESIC के लिए, डीयू कोटा के लिए, ओपन कोटा के लिए, सभी के लिए इस प्रकार से कट ऑफ दे रखी है। यही फैसिलिटी आपको हर एक स्टेट में मिलेगी स्टेट वाइज बुक में। उसमें स्टेट वाइज बुक में जो ओपन स्टेट्स हैं जहां पर private medical college में अदर स्टेट कैंडिडेट admission ले सकते हैं, उसके बारे में भी सब कुछ जानकारी state quota की बुक में अवेलेबल है। तो मैं सोचता हूं ये बुक आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी। इसको आप हमारे इस वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स से या फिर हमारी वेबसाइट www.chopraeducation.in से डाउनलोड कर सकते हैं। इसमें जैसे ही आप डाउनलोड करेंगे मैं आपसे संपर्क कर लूंगा, आप हमारी पेड सर्विस भी ले सकते हैं। तो ये बुक आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगी। अब यहां पर बात करेंगे हम bds course के लिए एक्सपेक्टेड कट ऑफ की, कि क्या रह सकती है ये एक्सपेक्टेड कट ऑफ। तो देखो first round के लिए, ये first round mbbs के साथ ही होता है। mbbs के साथ होने से आ, काफी हाई कट ऑफ जाती है, यानी कि 580 कट ऑफ यूआर category की जा सकती है first round के लिए। second राउंड के लिए, सॉरी first round के लिए ईडब्ल्यूएस की 575 और ओबीसी की 575, एससी की 465, एसटी की 415 कट ऑफ जा सकती है first round के लिए bds course के लिए। second राउंड की बात करें तो यूआर category 570 जा सकती है, ईडब्ल्यूएस 565, ओबीसी 565, एससी 440 और एसटी 400 कट ऑफ जा सकती है। यहां पर mop up round की कट ऑफ भी हाई रहती है, 560 कट ऑफ जा सकती है यहां पर यूआर category की। ईडब्ल्यूएस की 555 और ओबीसी की भी 555 कट ऑफ जा सकती है, 420 जा सकती है एससी category और एसटी की 370 कट ऑफ जा सकती है। स्ट्रे राउंड तक फिर भी ये कट ऑफ डाउन नहीं आती इतनी जितनी आनी चाहिए। 545 कट ऑफ जा सकती है यूआर category की, ईडब्ल्यूएस की 545 जा सकती है, ओबीसी की भी 545 जा सकती है, 405 कट ऑफ जा सकती है एससी category की और एसटी category की कट ऑफ जा सकती है 345 bds course के लिए। अब जो राउंड टू होता है bds और बीएससी नर्सिंग के लिए होता है, ये स्पेशल मतलब mbbs के राउंड यहां तक खत्म हो जाते हैं stray vacancy round तक, यहां तक mbbs के और bds के साथ साथ अलॉटमेंट होते हैं, लेकिन जो mop up round टू होता है ये बाद में होता है। और जब ये mop up round टू होता है तब तक स्टेट का mop up round भी कंप्लीट हो चुका होता है, स्टेट का mop up round भी कंप्लीट हो चुका है होता है। तो काफी सारे स्टूडेंट mbbs में stray vacancy round तक admission ले लेते हैं, bds तक ये स्टूडेंट admission ले लेते हैं, इसके बाद में स्टेट में चले जाते हैं, स्टेट में mbbs में admission ले लेते हैं और bds में admission ले लेते हैं।
जो ये mop up round टू होता है, ये जो क्लोजिंग डेट होती है bds course के लिए, उसके तकरीबन पंद्रह दिन पहले होता है। और पंद्रह दिन पहले होने का मतलब उस समय mbbs की डेट ओवर हो चुकी होती है। mbbs की जो डेट होती है admission की, वो ओवर हो चुकी होती है, जिसके कारण से ये कट ऑफ काफी डाउन जाती है, क्योंकि यहाँ पर bds में admission लेने वाले स्टूडेंट बहुत कम बचते हैं। काफी स्टूडेंट ये सोचते हैं कि मैं नेक्स्ट ईयर के लिए mbbs की तैयारी कर लेता हूँ, और काफी स्टूडेंट private में admission ले लेते हैं, काफी स्टेट में admission ले लेते हैं, और कुछ स्टूडेंट ऐसे होते हैं जिनको रूल्स के बारे में पता नहीं होता है, MCC के रूल्स के बारे में पता नहीं होता है, तो वो first round या second round में या किसी भी राउंड में seat अलॉट करवा लेते हैं, जिसकी वजह से उनको आगे mop up टू में bds के लिए seat अलॉटमेंट नहीं हो पाती है, उनके लिए seat अलॉट नहीं हो पाती है, तो उनको भी नुकसान उठाना पड़ सकता है। तो इस राउंड के लिए स्टूडेंट काफी कम बचते हैं। हालाँकि इस राउंड में फ्रेश registration भी होता है। अब इसमें जो कट ऑफ जा सकती है यूआर category के लिए 500 कट ऑफ जा सकती है, ईडब्ल्यूएस के लिए 495 जा सकती है, ओबीसी के लिए भी 495 जा सकती है, एससी के लिए 360 जा सकती है, एसटी के लिए 215 कट ऑफ जा सकती है यहाँ पर। अब ये तो हो गई mop up टू की बात। अब इसके बाद स्टेट टू होता है bds का। bds का स्टेट टू होता है जिसमें कोई फ्रेश registration नहीं होता है। जिन कैंडिडेट ने इन राउंड्स में registration किया है वो कैंडिडेट ही यहाँ स्टेट टू के लिए एलिजिबल है। इस वजह से यहाँ की जो कट ऑफ है वो काफी डाउन जा सकती है। यूआर category की 480 कट ऑफ जा सकती है, ईडब्ल्यूएस की 475 जा सकती है, ओबीसी की 475 जा सकती है, 345 एससी category की जा सकती है, एसटी category की 150 कट ऑफ जा सकती है। तो ये जो आपको कट ऑफ लग रही होगी, ये जो mop up round की और stray vacancy round की जो कट ऑफ लग रही होगी, आपको ऐसा लग रहा होगा कि जो मैं ये कट ऑफ प्रिडिक्ट कर रहा हूँ ये इतनी कट ऑफ कम कैसे जा सकती है bds की, लेकिन bds की इतनी कम कट ऑफ जाती है। प्रीवियस राउंड में हमने देखा है कि इतनी कम कट ऑफ जाती है bds की, और ये हकीकत है क्योंकि इसमें लास्ट में स्टूडेंट बच नहीं पाते हैं और बच जाते हैं वो MCC के राउंड्स रूल्स के बारे में उनको पता नहीं होता है, जिसकी वजह से उनको इन दोनों राउंड्स में seat अलॉट नहीं हो पाती है, वो Counselling से पहले ही बाहर हो जाते हैं। तो ये बिल्कुल हकीकत है। आपको ऐसा लग रहा होगा कि इतनी कट ऑफ नहीं जाती है, लेकिन प्रीवियस ईयर में इतनी कट ऑफ गई है, इससे डाउन भी गई है।
21 में, तो इससे डाउन भी कट ऑफ गई है। तो ऐसे कैंडिडेट जिनको ड्रॉप आगे नहीं लेना है, मतलब कि वो साथ साथ तैयारी करना चाहते हैं, तो उनके लिए एक ये गुड अपॉर्चुनिटी है। कट ऑफ काफी डाउन जाएगी, लेकिन आपको इन राउंड्स तक वेट करना पड़ेगा। ऐसे स्टूडेंट जो ये चाहते हैं कि इस बार हम bds की तैयारी भी, सॉरी mbbs की तैयारी भी करें, नीट की तैयारी करें और admission भी ले लें, हो सकता है अगली बार हमारा admission ना हो mbbs के लिए तो bds तो कंटिन्यू रहे, तो उनके लिए ये अच्छी अपॉर्चुनिटी है। यानी कि वो साथ साथ तैयारी भी कर सकते हैं और अपना admission ले सकते हैं, फ्यूचर भी सिक्योर कर सकते हैं। bds के बाद में आप पीजी भी कर सकते हैं, इसमें एमडीएस की एग्जाम लगती है, नीट एमडीएस की, वो एग्जाम देकर के आप एमडीएस में यानी पीजी भी कर सकते हैं, bds में एमडीएस course भी कर सकते हैं। इसमें भी आगे अपॉर्चुनिटी है, आगे इसमें आप रिसर्च प्रोग्राम course भी कर सकते हैं और भी काफी सारे इसमें ऑप्शंस हैं, सुपर स्पेशलिटी वगैरह के भी इसमें ऑप्शंस हैं। लेकिन इसमें थोड़ा सा ड्रॉबैक ये है कि इसमें government जॉब बहुत कम होते हैं, जो अपना हॉस्पिटल इस्टेब्लिश करना चाहते हैं उनमें थोड़े से प्रॉब्लम आती है स्टूडेंट को। तो इसमें आगे जिन स्टूडेंट को एमडीएस वगैरह करना है, पीजी करना है और अच्छा course के दौरान अच्छा परफॉर्मेंस कर सकते हैं, तो वो इस course को कर सकते हैं, admission ले सकते हैं इसमें। mbbs की तरह ही इसमें भी आप नाम से पहले डॉक्टर लगाएंगे। तो ये जानकारी थी bds course के बारे में। बाकी जैसे जैसे और अपडेट्स आएंगी हम आपको इन्फॉर्म कर देंगे। आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करके रखें ताकि कोई भी वीडियो डालें आप तक नोटिफिकेशन पहुंच सके, क्योंकि इस प्रकार की Counselling रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन हम लेके आते रहते हैं। तो मिलेंगे नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।